लड़की नहीं, फरिष्टा जेसलमेर के राजा युद्ध मोर्चे पर सेना लेकर लड़ने गए थे किले की रखवाली का भार अपनी कन्या रतनावली को सौप गए वो मर्दाने कपड़े पहन कर किले के बुर्जों पर बराबर रखवाली करती एक दिन शत्रू सेना के कुछ सैनिक किले की दिवार पर चड़ने लगे तो उसने उपर से पत्थरों की वर्षा की और खोलता तेल उपर से डाला और भी कई घाते किले में प्रविश करने की शत्रूओंने लगाई पर रत्नावली की सूजबूच से एक में भी सफलता न मिली अंततह शत्रूओं को वापस लोटना पड़ा वे रत्नावली को लड़की नहीं फरिष्टा बताते रहे आकरमन के समय सूजबूच से काम लेना चाहिए